सबन नहीं रहा दिल्ली गए हैं राष्टिय स्तर पर विपक्ष को एक जुट करने हैं किस सोच के साथ गए हैं वो अपने में एक बहुत बड़ा प्रश्ण है भाई आज की तारीक में अगर विपक्ष उनके नेत्र तुमें एक जुट हो तो किस आधार पर एक जुट होगा विपक्ष में कई और ऐसे बड़े डल हैं कई और ऐसे बड़े नेता हैं जिनके पास कॉंग्रिस की बात कर लिजेए चेसो साथ सो विधायक हैं कॉंग्रिस के पास ममता बेनर जी जी की बात कर लिजेए दोसों से जाधा विधायक हैं अकिलेश जी की बात कर लिजे सवा सो विदायक हैं, केजरीवाल जी जिनकी पार्टी को राष्ट्य पार्टी का भी दर्जा मिल गया है, दिल्ली पंजाब मिलाकर उनके पास 1.500 विदायक हैं, तो ऐसे में कोई पे लोग आग जनी से आज की तारीक में बेघर होके सडकों पर बैठे हुएं वहां पर उनके अहलात पूछने के लिए नहीं जाता बिहार में आए दिन हत्या होनी किस मौडल के साथ ये जा रहे हैं ब्रश्टाचार का मौडल लेके जा रहे हैं कि अपरात का मौडल लेके ज रहे हैं या जहरीली शराब से होने वाली हत्याओं का मौडल लेके जा रहे हैं किस मौडल के साथ ये जाएंगे केंदर की राजनीती में बिहार में इन्होंने आज तक किया क्या है बाई आज तक अजादी के 75 साल के बाद अगर बिहार अभी भी पिछड़ा है तो इसमें इनी के ही तो गड़बंदन का श्रे जाता है ना आज बिहार में जिस गड़बंदन की सरकार है महा गड़बंदन जिसको ये लोग बोलते हैं 32 सालों से तो इनी लोग की सरकार है 90 के दशक से तो यही लोग साशन में सत्ता में जब 32 सालों में ये लोग बिहार का विकास नह रहना है जिनसे बिहार नहीं समलता onसे देश क्या उमीद रखे गालता को पर दो Callण से हार के मुख्य मंतरी नहीं बन पाई वो देश के प्रधान मंतरी क्या बाना कशिक्षक म्हाली बना है जुदया उनका भी बिज्स सुरू हो गया दिक्कत यह है कि जो स्टेक होल्डर होते हैं उनको मद्दे नजर रखते हुए बिहार में नीतियां बनाए ही नहीं जाती है जिन लोगों के लिए आप नीतियां बनाते हैं ना उनसे कभी राय मश्वरा किया जाता है ना उनसे पूछा जाता है परिनाम स्वरूप मुख्य मं नितिश कुमार जी दिहार सरकार की हर नीति विफल होती है धरातल पर उतर ही नहीं बाती क्यों कि कभी इनों ने किसी से राय मश्वरा और खास तौपे जो स्टेक होल्डर हैं उनसे कभी इनों ने पूछना जरूरी नहीं समझे आपको महागरवंदन से उफ़र आया है महा कि अधरी प्रात्मिक्ता क्लियर है इस पात में हमेश्य हम लोगों ने कहा है कि चुनाओ के वक्त करबंदन पर अंतिम फैसला लिया जाएगा फिलाल हम लोगी प्रात्मिक्ता पार्टी का संगठन पाटी के जनाधार को और मश्बूत करना और उसी सोच के साथ जानलु काम